अध्याय 5 श्लोक 13 भगवत गीता। सर्वकर्माणि मनसा सन्न्यस्यास्ते सुखं वशी। नवद्वारे पुरे देही नैव कुर्वन्न कारयन्। अनुवाद। अंतःकरण जिसके वश में है, ऐसा सांख्य योग का आचरण करने वाला मनुष्य न करता हुआ और न करवाता हुआ, बल्कि नव द्वारों वाले शरीर रूपी घर में सब कर्मों को मन से त्याग कर आनंद पूर्वक सच्चिदानंद परमात्मा के स्वरूप में स्थित रहता है। व्याख्या। इस श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण ने शरीर को आध्यात्मिक रूप से नौ द्वारों के शहर के रूप में वर्णित किया है। दो आँखें, दो कान, दो नासिका मार्ग, मुंह, मूत्र मार्ग तथा गुदा। हमें ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ श्री कृष्ण एक पुरुष से संवाद कर रहे हैं, क्योंकि एक स्त्री के शरीर में 10 द्वार होते हैं। यदि मानव शरीर से प्राण इनमें से किसी भी द्वार से निकलते हैं तो मानव जन्म मृत्यु के बंधन में फंसा रहता है। इसीलिए सारी योगिक साधनाओं का लक्ष्य इन द्वारों को बंद करना होता है, ताकि साधक के प्राण केवल सहस्त्रहार अर्थात ब्रह्मारंध्र से निकलें। योगेश्वर श्री कृष्ण कह रहे थे कि जिसकी इंद्रियां उसके नियंत्रण में हैं, जो जानता है कि यह देही इस नौ द्वार वाले देह में रहती है, जो अपने सारे कर्मों को परमात्मा को समर्पित करता है, वो उस सच्चित आनंद परमात्मा में ही स्थित हो जाता है। ऐसा मनुष्य समस्त अस्तित्व का होता है और समस्त अस्तित्व उसका। वो जिस दिव्य चेतना को अपने भीतर अनुभव करता है, उसी को समस्त सृष्टि में भी अनुभव करता है। इसी कारण वो सृष्टि से इतना एकाकार हो पाता है।